आप सभी प्यारे व्यूअर्स का वेलकम करता हूँ इस वीक के Vocabulary कैप्सूल में। आप में से बहुत व्यूअर्स की डिमांड थी, सर वोकैब वर्ड्स याद नहीं हो रहे हैं, Vocabulary बार बार भूल जाते हैं, तो इसीलिए हमने एक नया इनिशिएटिव शुरू किया था। मैं आपको पिछले वीक से जितने भी एडिटोरियल्स पढ़ा रहा हूँ, हर एडिटोरियल में पाँच चुनिंदा वर्ड्स को अलग से लेकर के समझाता हूँ और इन्हीं वर्ड्स को वीकेंड पे इस क्विज़ के जरिए हम करते हैं रिवाइज। रिवीजन आपको भी करना है, क्विज़ को थोड़ा सा एडवांस लेवल का मैं बना करके लाता हूँ ताकि बैंक वालों के लेवल के क्वेश्चन भी आपको मिल सकें। शुरू कर लें अपनी class को। वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। पिछली वीडियो पे बहुत प्यार मिला, आपके प्यार की वजह से ही इस सीरीज़ को मैं अब रेगुलरली कंटिन्यू करने वाला हूँ। देखिए, पिछले वीडियोस के अंदर मैंने, अ, फर्स्ट वीडियो में दो क्वेश्चंस को आपको करने के लिए दिया था। अब वो दोनों क्वेश्चंस को हम फटाफट सॉल्व करेंगे और फिर इस वीक के क्वेश्चंस को शुरू करते हैं। तो लास्ट क्वेश्चन था, second last, following a huge success in the field of acting the famous actor dash politics. Following मतलब बाद में, आफ्टर क्या, एक बहुत बड़ी सक्सेस के बाद में, और किसमें, एक्टिंग के फील्ड में। जो फेमस एक्टर था उसने कुछ किया और कहाँ पे, पॉलिटिक्स के अंदर। अब इन चारों में से कौन सी ऐसी चीज़ बताती है पॉलिटिक्स के अंदर प्रवेश करने को, पॉलिटिक्स से करियर को शुरू, शुरू करने को। देखिए, ग्राउज वर्ब हम कर चुके हैं, इसका मतलब होता है कंप्लेन करना, है ना। ग्राउज एक नाउन भी है और एक जो है वर्ब भी है, कंप्लेन करना, शिकायत करना। अच्छा, कोप अप ये तो है ही गलत, आपको मैंने बताया हुआ है कोप विद नाम का एक फ्रेजल वर्ब होता है हमारे पास, इसका मतलब होता है किसी चीज़ से डील विद करना, किसी चीज़ का सामना करना। तो कोप अप तो होता ही गलत है, कोप अप कभी भी आप कहीं भी नहीं देखेंगे, ये आपका आंसर हो नहीं सकता। पोस्टुलेट करने का मतलब होता है अज्यूम करना किसी चीज़ को, किसी चीज़ को सच मान लेना, है ना। किसी चीज़ को आप बोल दो भाई ये सच है, आप पोस्टुलेट करोगे। तो देखो, फील्ड ऑफ जो है पॉलिटिक्स, वहाँ पे आप वेंचर इंटू कर सकते हो। वेंचर का मतलब होता है एक एडवेंचर को करना, जिस काम में रिस्क हो उस काम की शुरुआत करना। अगर आप पॉलिटिक्स में वेंचर कर रहे हो तो रिस्क लेकर के पॉलिटिक्स में घुस रहे हो, है ना। तो वेंचर इंटू आपको यहाँ पे लगाना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन जो मैंने आपसे पूछा था, मैंने पूछा था इन चारों में से ऑड वन आउट को निकालो, मतलब तीन का मीनिंग कुछ एक हो और एक का मीनिंग कुछ अलग हो, उस एक को बताओ चारों में से कौन सा है। देखो चारों में से जो अलग है वो है पोस्टुलेट। अब देखो ये पोस्टुलेट इन तीनों से कैसे अलग है ये भी ज़रा देख लेते हैं। देखिए एक वर्ड है अपने पास पॉजिट, ठीक है, और दूसरा वर्ड है पोस्टुलेट। दोनों वर्ड एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। दोनों का मतलब होता है किसी चीज़ को अज्यूम कर लेना, किसी चीज़ को मान लेना। जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था, मैनी रिलीजन्स, रिलीजन्स पॉजिट, अब पॉजिट की जगह चाहे पोस्टुलेट लगा दो, है ना, पॉजिट या postulate the existence of God, God and devil. तो ज़्यादातर रिलीजन्स जो हैं पोस्टुलेट करते हैं, मान लेते हैं, अज्यूम करते हैं भगवान और शैतान के एग्जिस्टेंस को, दोनों की मौजूदगी को। समझ गए ना, किसी चीज़ को सच मान लेने को बोलते हैं पॉजिट करना या पोस्टुलेट करना। अब देखो इस सेंस में दोनों सिनोनिम है, लेकिन हमारा ये क्वेश्चन है थोड़ा एडवांस्ड है। इनका एक और सेंस भी है जिसमें सिनोनिम नहीं है। पॉजिट का मतलब होता है, होता है किसी चीज़ को पुट फॉरवर्ड करना, किसी चीज़ को, किसी आइडिया विचार को प्रेजेंट करना, ठीक है ना। किसी चीज़ को आप प्रेजेंट करते हो, पुट फॉरवर्ड करते हो, किसी विचार को सबके सामने रखते हो, तो वो भी पॉजिट का मीनिंग होता है। लेकिन पोस्टुलेट पे ये वाला मीनिंग अप्लाई नहीं होता, समझ गए ना। तो पॉजिट के दो मीनिंग है, पहला है किसी चीज़ को अज्यूम कर लेना, दूसरा है किसी विचार को सबके सामने रखना। अज्यूम कर लेने के लिए पोस्टुलेट ठीक है, लेकिन जब किसी विचार को आगे रखोगे तब पोस्टुलेट नहीं, सिर्फ पॉजिट का यूज़ होता है। अब देखो किसी विचार को प्रेजेंट करने को प्रेजेंट करना भी बोलते हैं, पुट फॉरवर्ड करना भी बोलते हैं, पॉजिट करना भी बोलते हैं, लेकिन इस सेंस में पोस्टुलेट करना नहीं बोलेंगे, ऑड वन आउट। थोड़ा सा एडवांस्ड बना रहा हूँ मेरे भाई, एडवांस लेवल के क्वेश्चन से आ रहे हैं, परेशान मत होना, सीखते जाओ, आगे बढ़ते जाओ, रिवीजन करते जाओ। यही चीज़ें आप डिक्शनरी में से ढूंढ ढूंढ के निकालते हो और फिर आपको उसमें लगता है टाइम, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन कर लें अपना इलेवंथ। एक और मैंने नया नया काम किया है। मान लो आप में से कोई ऐसा बंदा हो जो आज से एक दो महीने बाद इस जो है सीरीज़ को शुरू करे और उसको ये क्वेश्चन मिल जाए, मैं कमेंट्स में डालता हूँ सारे क्वेश्चन। अब वो आठवां नंबर क्वेश्चन को देख करके समझे कि इसमें जवाब क्या है, तो मैंने यहाँ पे वीडियो लिंक डाल दी है। आप जैसे ही प्रेस करोगे ना तो जिस वीडियो में ये क्वेश्चन मैंने करवाया है वो वीडियो खुल जाएगी, आप सीधे उस क्वेश्चन को खोलो और जा करके देख लो। तो एक नया इनिशिएटिव है, फाइल को आप डाउनलोड कर लेना, कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगी। चलो आ जाओ इलेवंथ क्वेश्चन। अब थोड़े अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं। A good augury is called, इन चारों में से वन वर्ड बताओ गुड ऑगरी का क्या होता है। चलो कुछ लोगों की तो ये परेशानी होगी, उनको हंसी भी आ रही होगी, पहले तो ऑगरी नहीं पता क्या होता है, गुड ऑगरी कहाँ से बता दें सर। तो आ जाओ ढंग से समझ लेते हैं इसको। देखिए एक वर्ब है हमारे पास augur, A U G U R, इसका मतलब होता है प्रिडिक्ट करना, टू प्रिडिक्ट, ठीक है। ऑगर से नाउन बना है ऑगरी, ऑगरी का मतलब होता है भविष्यवाणी, और प्रिडिक्ट से नाउन बना है प्रिडिक्शन। तो समझ रहे हो, यहाँ से ऑगर, यहाँ से ऑगरी, प्रिडिक्ट से प्रिडिक्शन। अब देखो इसी सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। प्रिडिक्ट करने के और प्रिडिक्शन के सिनोनिम और क्या क्या होते हैं। देखो प्रिडिक्शन का एक सिनोनिम होता है हेराल्ड और एक होता है हार्बिंगर, ठीक है ना। और इसका एक सिनोनिम होता है फोर टेलिंग। और भी बहुत हैं, जैसे प्रेसेज है, P P R E S A G E presage, ये सब मैंने आपको वोकैब वाली फाइल में करवाए हुए हैं। तो ये सारे के सारे जो है ना ऑगरी के प्रेडिक्शन के सिनोनिम है, हेराल्ड है, हार्बिंगर है, फोर टेलिंग है और प्रेसेज है, है ना। अब देखो गुड ऑगरी, गुड ऑगरी का मतलब क्या है, अच्छी प्रेडिक्शन। अच्छी प्रेडिक्शन को हिंदी में बोलते हैं शगुन, ठीक है। और इसका उल्टा क्या होता है, अपशगुन।
तो शगुनी नाम का एडजेक्टिव है इंग्लिश में, शगुनी है ना, शगुन भरा यानी शगुनी, और अपशगुनी नाम का एडजेक्टिव है इंग्लिश में, इन दोनों को हम बोलते हैं, शगुनी को बोलते हैं ऑस्पिशियस, ऑस्पिशियस, और अपशगुनी को बोलते हैं ओमिनस, ठीक है, ओमिनस। अब याद रखना, अपनी शादी का कार्ड देख लेना या आपके घर वाले में किसी रिश्तेदार की शादी का कार्ड देख लेना, उसमें अगर इंग्लिश में लिखा हुआ है तो लिखा होगा ऑन दिस ऑस्पिशियस ओकेजन, इस शगुन भरे मौके पे हम आपको निमंत्रण देते हैं। याद रखना वहाँ से इस वर्ड को, है ना, ऑस्पिशियस मतलब शगुन भरा। अब देखो गुड ऑगरी का मतलब है शगुन, ऑस्पिशियस एक एडजेक्टिव है, इसी से अपने को एक नाउन बनाना है, नाउन है इसका ऑस्पिस, ये वाला, ठीक है। पूरी कहानी मैंने आपको बता दी। गुड ऑगरी को ऑस्पिस बोलेंगे और जो शगुन भरा हो, जो एडजेक्टिव हो, वो बन जाएगा ऑस्पिशियस, और जो अपशगुना हो उसको बोलते हैं ओमिनस, ठीक है, ओमिनस। तो ये ओमेन गलत जुड़ा हुआ है। प्रेसेज का मतलब है सही भविष्यवाणी, कैसी भी हो, चाहे अच्छी हो चाहे बुरी हो, प्रेसेज ही होती है। हार्बिंगर भी दोनों ही प्रेसेज ही करते हैं, है ना, न्यूट्रल होता है ये, ना अच्छा ना बुरा। और अच्छे के लिए हम यूज़ करते हैं ऑस्पिस, है ना, ऑस्पिस, शगुन नहीं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, लेकिन उससे पहले मैं ऐड करना चाहूँगा, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो इंडिया के, जितना ज़रूरी उसके कॉन्सेप्ट सीखना है उतना ही ज़रूरी है लास्ट मोमेंट पे उसके एग्जाम्स को देना, मॉक टेस्ट को। और मॉक टेस्ट के अंदर टेस्ट बुक भारत का लीडिंग ब्रांड है। फॉर एग्जाम्पल आप देख पा रहे होंगे, चाहे एसएससी हो, चाहे बैंक्स हो, चाहे यूपीएससी हो, चाहे डिफेंस हो, हर एग्जाम के हज़ारों मॉक टेस्ट आपको मिलते हैं एक सिंगल पैकेज के अंदर। अब ये सत्रह हज़ार मॉक टेस्ट का पूरा पैकेज जो है आपको मिलता है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में एक साल के लिए और थ्री नाइन्टी नाइन में टू ईयर्स के लिए। और ध्यान रखें, जब आप बाय करें ना तो Y E T ten coupon code लगा लेना, टेन परसेंट एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। बाइंग लिंक को मैं डाल रहा हूँ कमेंट सेक्शन में, फर्स्ट कमेंट में पिंड है, आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। टेस्ट बुक अगर आपके पास है पैकेज तो इसके छोटे छोटे टेस्ट होते हैं ना सेक्शन वाइज, जैसे आज वोकैब का टेस्ट दे दिया, कल ईडियम का दे दिया, परसों पैसिव वॉइस पे दे दिया, तो ये छोटे छोटे टेस्ट जो है आप चलते फिरते दे सकते हो, बहुत सारे मिलते हैं इसमें। आ जाओ अपने ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन पे। अ, पहले आप इसको पढ़ लो और फिर बताओ मुझे क्या डालेंगे इस कमेंट के अंदर। चलो आराम से यहाँ पे पॉज कर लेना। The US Food and Drugs Administration या FDA has warned that the world may have to dash many more viruses in the decades to come. तो अमेरिका का जो फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन है, जिसको एफडीए भी बोलते हैं, इसने वार्न कर दिया है, सबको चेता दिया है कि दुनिया जो है उसको करना पड़ सकता है। और क्या करना पड़ सकता है ये आप बताएंगे इन चारों में से, और किसके साथ, बहुत सारे वायरसेस के साथ आने वाले डेकेड्स में जो कम टू कम है, जो भी आने बाकी हैं। तो उसने बोला बहुत सारे वायरसेस से निपटना आपको पड़ सकता है। कुल मिला के मोटा मोटा मीनिंग ये है। अब इन चारों में से जो निपटने का सिनोनिम है उसको अपने को निकाल लेना है। ये ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है ना, थोड़ा सा मैंने कंफ्यूज किया आपको। अब देख लो अपना आंसर क्या है। आंसर आपका कंटेंट विद। आप में से बहुत लोग कंफ्यूज होंगे कंटेंट और कंटेंट के बीच में किसको आंसर बनाए। तो पूरी कहानी मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए पहला सबसे कॉमन है निपटने के लिए डील विद, फ्रेजल वर्ब, ठीक है। डील विद के बाद दूसरा इसका सिनोनिम है ग्रैपल विद, और तीसरा है टैकल विद। ठीक है, तो डील विद, ग्रैपल विद और टैकल विद। याद रखना टैकल के साथ में जो विद है इसको लगा के मत आ जाना, जानबूझ के मैं लिखता हूँ ग्रैपल के बाद आएगा लेकिन टैकल के बाद नहीं आएगा। तो ग्रैपल के बाद में विद आना चाहिए था, यहाँ नहीं आया हुआ तो ये गलत हो गया। टैकल के बाद विद नहीं आना चाहिए पर आया हुआ है, इसलिए भी ये गलत हो गया। समझ गए ना। तो सी और डी आपके लिए इसके जो है आपके आंसर्स नहीं है। अब बचा क्या, कंटेंट विद, इन्हीं का एक सिनोनिम है चौथा, कंटेंट विद, ये आपका आंसर है। लेकिन ये कंटेंट विद है ना, जो कंटेंट विद, इसका मतलब होता है satisfied. I am not not content with your services, मैं तुम्हारी सेवाओं से सेटिस्फाइड नहीं हूँ। कॉन्टेंट का मतलब होता है सेटिस्फाइड। तो ये सेटिस्फैक्शन की बात नहीं हो रही, वायरस से कोई सेवाएं नहीं लेनी हमें, उससे जूझना है। तो कॉन्टेंट विद को यूज़ करेंगे, कॉन्टेंट विद को नहीं करेंगे। ठीक है ना। ये कंफ्यूजिंग है थोड़ा सा, ये सेटिस्फाइड को बताता है, ये जूझने को बताता है, किसी चीज़ का सामना करने को बताता है। चलो आगे बढ़ते हैं, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वन वर्ड चूज़ करना है इसके लिए, इस फ्रेज के लिए, इन चारों में से एक। अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, ध्यान से समझना, पहले कोशिश आप कर लो। चलो, to increase something by a fixed amount और डिग्री, किसी चीज़ को इंक्रीज करना और कैसे, फिक्स्ड अमाउंट से या डिग्री से, मतलब थोड़ा थोड़ा करके, थोड़ा थोड़ा करके, है ना, हल्का हल्का। देखो पहला आपके पास crank up, retrograde, ratchet up और रिग्रेस। मैं आपको पूरी कहानी सी बना देता हूँ ताकि चारों वर्ड्स आपके दिमाग में बैठ जाएं। प्रोग्रेस वर्ड तो आपने सुना ही है, इसी का सिनोनिम है एक अपग्रेड। जब आप प्रोग्रेस करते हो तो ज़िंदगी को अपग्रेड भी कर रहे होते हो, है ना। देखो प्रोग्रेस में या प्रो आगे की तरफ जा रहे हो, अगर मैं री लगा दूँ ना री, तो ये वर्ड बन जाएगा रिग्रेस। जो चीज़ प्रोग्रेसिव है वो आगे बढ़ने वाली है, जो चीज़ रिग्रेसिव है वो पीछे लाने वाली है। तो इसी से बन, बना है वर्ड रिग्रेस, है ना। प्रोग्रेस का बिल्कुल उल्टा। किसी चीज़ को आप इंक्रीज़ कर रहे हो, बिल्कुल उल्टी बात है रिग्रेस करना। रिग्रेस का मतलब होता है डिक्रीज़ करना, तो ये आपका आंसर नहीं है। समझ गए ना, प्रोग्रेस से रिग्रेस। अब देखो अपग्रेड, अपग्रेड के पीछे आप रेट्रो लगा दो आगे, और आगे लगा दो ग्रेड। अपग्रेड का मतलब है ग्रेड को ऊपर लाना, रेट्रोग्रेड का मतलब है ग्रेड को नीचे लाना, किसी चीज़ को कम खराब जो है कम बेहतर बनाना, पहले से ख़राब बनाना। प्रोग्रेस और अपग्रेड एक दूसरे के सिनोनिम है, रिग्रेस और रेट्रोग्रेड भी एक दूसरे के सिनोनिम है। समझ गए। तो रेट्रोग्रेड भी आपका आंसर नहीं है, ना रिग्रेस है ना रेट्रोग्रेड है। अब देखो अगर कोई चीज़ बंद पड़ी है, जैसे गाड़ी बंद पड़ी है, अचानक से आपका मन आया कि इस बंद पड़ी हुई गाड़ी को मैं स्टार्ट करूंगा आज, तो इसको बोलते हैं क्रैंक अप करना। ये काम एकदम झटके से होता है। क्रैंक अप का मत, मतलब क्या होता है, झटके से किसी काम को करना। अगर कोई गाड़ी तीस की रफ्तार पे दौड़ रही है, आपका मन हुआ इसको सत्तर पे दौड़ाऊंगा, तो झटका जो आप दोगे ना, ये होता है क्रैंक अप करना।
अपग्रेड करना किसी चीज़ को झटके के साथ, समझ गए ना, रातों रात। क्रैंक अप का मतलब increase something by fixed amount या डिग्री नहीं है, अचानक से अपग्रेड करने को कहते हैं क्रैंक अप। चौथा बचा रैचेट अप, इसका मतलब होता है ये किसी चीज़ को धीमा धीमा करके इंक्रीज करना। ये रैचेट अप कहाँ से बना है? गाड़ी का जो जैक होता है ना, जैक, कोई गाड़ी की जो मान लो एक गाड़ी है, ये हो गई पंचर। अब इसके जो पंचर लगाना है तो यहाँ पे एक जैक लगाएंगे, तो जैक लगाने के बाद एक जो है ना जैक के एक लीवर होता है, उसको बोलते हैं रैचेट। आप उसको दबाओगे गाड़ी को थोड़ा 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 करके ऊपर उठाएगा, पचास बार दबा दोगे तो उसको गाड़ी को पूरा ऊपर उठा देगा, ताकि आप जो है उसका टायर चेंज करो। तो रैचेट से अप करते हो जब किसी चीज़ को, उसी को बोलते हैं रैचेट अप करना, किसी चीज़ को फिक्स्ड अमाउंट में ऊपर लाना। समझ गए? डिटेल में बता रहा हूँ मैं, डिक्शनरियों में खोजते मर जाओगे, ढूंढते जो है परेशान हो जाओगे। सारा एक साथ लाने की कोशिश कर रहा हूँ जो मेरे दिमाग में आपके भी बैठ जाए। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, बहुत मुश्किल क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन नहीं है, पूरा दिमाग लगाना इस पर। चलो, something that serves your interest is called a dash measure. ऐसी चीज़ जो आपका भला कर दे, आपके इंटरेस्ट को सर्व कर दे, आपकी भलाई का काम कर दे, वो कहलाती है इस टाइप का मेजर। अब देखो वर्ड है अपने पास ये सारे के सारे। देखो एक वर्ड है एक्सपीडियंसी, ये एक नाउन है। दूसरा वर्ड है इसी वर्ब की, इसी नाउन की एडजेक्टिव फॉर्म एक्सपीडियंट। एक्सपीडिएट एक वर्ब है और एक्सपीडिशन भी एक नाउन है। ये दोनों आपस में कनेक्शन रखते हैं, एक्सपीडियंसी और एक्सपीडियंट। इनका नाउन से इससे कोई कनेक्शन नहीं है, इस वर्ब से भी कोई कनेक्शन नहीं है, ठीक है। ये दोनों अलग हैं, ये दोनों अलग हैं। एक्सपीडियंसी का मतलब होता है व्यवहारिकता, ठीक है, प्रैग्मेटिज्म। प्रैग्मेटिज्म इसके लिए मैंने आपको बताया था, अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता, जो गलत है सही है ऐसी तैसी कराने गया, जिससे मेरा काम बने वो है एक्सपीडियंसी, समझ गए ना। अब देखो एक्सपीडियंटी डीएनसी का ही अगर एडजेक्टिव फॉर्म बनाना हो तो वो होता है एक्सपीडियंट। हर वो चीज़ एक्सपीडियंट है जो आपके पर्पज़ को सर्व करती है। और ये एक्सपीडाइट है ना, इसकी एक और फॉर्म भी है, इसमें से ए को निकाल दो, एक्सपीडाइट लगा दो चाहे एक्सपीडिएट लिख दो, ये एक वर्ब है। इसका मतलब होता है क्विकन, किसी चीज़ को जल्दबाजी में लाना, तेज करना किसी चीज़ को, है ना, किसी चीज़ को स्विफ्ट करना, फास्ट करना। मैं आपको बोल रहा हूँ जल्दी जल्दी हाथ चलाओ, जल्दी जल्दी इस प्रोजेक्ट को पूरा करो, एक्सपीडाइट द प्रोजेक्ट, इस प्रोजेक्ट को थोड़ा सा क्विक करो। और एक्सपीडिशन का मतलब होता है एडवेंचर, एडवेंचर, आप घूमने फिरने जाते हो, दैट इज एन एक्सपीडिशन। तो अब यहाँ पे मेजर के लिए एक एडजेक्टिव चाहिए, एडजेक्टिव होगा एक्सपीडियंट। हर वो चीज़ जो आपके पर्पस को सॉल्व करे एक्सपीडियंट मेजर कहलाती है, है ना। देख लेना, मेजर के लिए एडजेक्टिव चाहिए तो एडजेक्टिव को चूज करना, नाउन को मत चूज करे आना, ठीक है। बी आंसर है। चलो आगे बढ़ते हैं।
हम्म ये क्वेश्चन बैंक्स में बहुत आ रहा है इस तरह का। पता क्या होता है, दो स्टेटमेंट दे देता है आपको और बोलता है जो आपके पास यहाँ पे अंडरलाइंड है, इन दोनों ही जो है अंडरलाइंड वर्ड्स को या फ्रेजेस को, इनमें से कौन सा वर्ड अकेले ही जो है कर सकता है ना रिप्लेस। मान लो ये वर्ड है तो एनविसेज यहाँ भी सेट बैठ जाए और यहाँ भी सेट बैठ जाए। मान लो आयरन आउट है, है ना, तो पहले पढ़ लो दोनों स्टेटमेंट्स और फिर मुझे बताओ कौन सा वर्ड जो है दोनों जगह पे अपना मीनिंग निकाल लेगा। चलो, people are being asked for their views on the proposed new law. लोगों से पूछा जा रहा है उनकी व्यूज़ के बारे में, नज़रिए के बारे में, नए प्रपोज्ड लॉ के बारे में, है ना, पूछा जा रहा है, people are being asked for. तो यहाँ पूछने के लिए एक अपने को वर्ड चाहिए। यहाँ देखो, एवरी मॉर्निंग द एम्प्लॉयड, इसको अन कर लेना, the unemployed young man would scrutinise all major newspapers looking for jobs. हर सुबह जो है बेरोजगार यंग मैन होते थे, वो छान मारते थे, स्क्रूटनी कर मारते थे सारे बड़े न्यूज़पेपर्स की जॉब्स को ढूंढते हुए, है ना। मैं आपको बता रहा हूँ, मान लो पुरानी बातें बता रहा हूँ भाई, 1990 में क्या होता था, बहुत गरीबी थी देश में, तो जो भी यंग मैन थे वो सारे के सारे न्यूज़पेपर छानते थे बड़ी बड़ी नौकरियों को ढूंढने के लिए। अब देखो यहाँ पे स्क्रूटनाइज छानने के लिए, इन्वेस्टिगेशन के लिए, और यहाँ पे मांगने के लिए। अब इन दोनों के लिए अपने पास एक ही वर्ड है, कैनवस। अब देखो दिक्कत ये है कि कैनवस ये वाला या ये वाला, ये कैनवस है ना, ये एक वर्ब है, इसका मतलब होता है या तो छान मारना, स्क्रूटनी कर डालना, या फिर किसी चीज़ को मांग लेना, किसी से व्यू मांगना, किसी का सपोर्ट मांगना, किसी से वोट मांगना, है ना, डबल एस वाला। और ये सिंगल वाला कैनवस है ना, ये कपड़ा होता है क्लोथिंग। आपने कैनवस के शूज़ पहने होंगे, मोटे कपड़े वाले शूज़, मोटे कपड़े को बोलते हैं कैनवस। जिस पे पेंटिंग बनती है ना उसको भी कैनवस बोलते हैं ना। कैनवस पे पेंटर पेंटिंग बना रहा था, तो वो पेंटिंग वाला जो कपड़ा होता है जो वो पूरा प्लेटफॉर्म कहलाता है कैनवस। तो ये सिंगल एस वाला एक नाउन है, एक कपड़े को बोलते हैं कैनवस, ये एक वर्ब है, यहाँ पे सेट बैठेगी, दोनों जगह पे आ जाएगी। अब मैं 10 सेकंड और दूंगा, ये दोनों वर्ड्स भी मुझे बता दो क्या काम करते हैं। इन दोनों वर्ड्स का मीनिंग निकाल लो फटाफट से। चलो, आयरन आउट का मतलब होता है, आयरन मतलब प्रेस, इस्त्री, आउट मतलब इस्त्री, समझ गए ना, प्रेस वाली इस्त्री, है ना। आयरन आउट का मतलब होता है सलवटों को दूर करना, चाहे तो कपड़े की सलवट दूर कर दो तो भी आयरन आउट, और ज़िंदगी में कोई सलवट हो, कोई परेशानी हो, उसको सही कर दो तो भी आयरन आउट। ये एक फ्रेजल वर्ब है, चीज़ों को सेटल करने के लिए आयरन आउट को यूज़ करते हैं। एनविसेज का मतलब होता है इमेजिन करना, किसी चीज़ की कल्पना करना, किसी चीज़ की परिकल्पना करना, है ना, इमेजिन करना कहलाता है एनविसेज। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आ जाओ फटाफट से, डाल दो यहाँ पे कमेंट्स में क्या डालोगे इसमें ब्लैंक में।
हम्म, करवा दूँ इसको। पिछली वीडियो पे आपका बहुत प्यार मिला था, है ना, दस हज़ार उस पर व्यूज़ हैं, हालांकि ज़्यादा नहीं है, एवरेज व्यूज़ दस हज़ार से ऊपर रहते हैं अपनी हर वीडियो पे, पर लाइक्स उस पर दो हज़ार हैं। तो व्यूज़ से मेरा ज़्यादा कनेक्शन है नहीं चैनल पे, मैं काम करता हूँ आपके प्यार के लिए। तो जो लाइक्स आए थे पिछली वीडियो पे उनको बनाए रखना, मेरा मोटिवेशन बना रहे, इस कंटेंट को मैं बेहतरीन क्वालिटी का बना करके लाता रहूँ हर वीक, है ना। चलो ये क्वेश्चन है आपका। In the backdrop of a persistent uprising, hold on power had become quite dash for most Middle Eastern dictators. कह रहा बैकड्रॉप में, पृष्ठभूमि में देखते हुए इस चीज़ को, बैकड्रॉप को, और किसको, एक लगातार बने हुए अपराइजिंग को, विद्रोह को। कह रहा इस बैकड्रॉप में इस वजह से जो होल्ड है ना, जो पकड़ है, और किस पे, पावर पे, ये बन चुका था बहुत ही इस टाइप की चीज़, और किसके लिए, ज़्यादातर मिडल ईस्ट के डिक्टेटर्स के लिए, मिडल ईस्ट के तानाशाहों के लिए, है ना। अब बता दो पावर पे जो होल्ड है वो क्या बन चुका था, विद्रोह को देखते हुए पावर पे होल्ड क्या बनेगा। चलो पावर पे होल्ड अगर आप अपने मीनिंग के हिसाब से चलो, वैसे तो आपको यहाँ पे एडजेक्टिव चाहिए, है ना, हैज़ बिकम, बिकम एक लिंकिंग वर्ब है, अपने पास एडजेक्टिव लेगी, और बन चुका था बहुत ही कमज़ोर, पर आपके आपके चारों तरफ हमेशा विद्रोह हो रहे हैं तो पावर पे होल्ड तो आप कर ही नहीं पाओगे, पावर पे होल्ड आपका कमज़ोर ही बनेगा, है ना। तो कमज़ोर आए और एडजेक्टिव आए, ऐसा मीनिंग दे, वो अपना आंसर है। पेटुलेंट हमने पिछली बार भी किया था, इसका मतलब होता है चिढ़ा हुआ, इसको टैची भी बोलते हैं या मूडी भी बोलते हैं। तो पावर पे होल्ड चिढ़ा हुआ तो नहीं हो सकता। वायरुलेंट का मतलब होता है पॉइजनस, जहरीला, वायरल से बना है ये, वायरस से, वायरस जहरीला होता है ना, या तो जहरीला या बहुत हार्श। जैसे वायरुलेंट क्रिटिसिज्म, सरकार का बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ, बहुत कड़ा आलोचना हुई, तो उसको भी हम वायरुलेंट से बता सकते हैं ना, जहरीले या हार्श को। डॉर्मेंट का मतलब होता है सोया हुआ। डॉर्मेंट वोल्केनोज वो वोल्केनोज हैं जो आज भी सोए हुए हैं, बहुत सालों से फटे नहीं हैं, है ना, सोया हुआ। तो होल्ड जो है ना तो सोया हुआ बनेगा, ना तो सोया हुआ बनेगा, ना जहरीला बनेगा, ना कड़ा बनेगा, ना पेटुलेंट बनेगा, वो बनेगा टेनुअस। टेनुअस का मतलब होता है थिन, बहुत ही वीक, बहुत ही डेलिकेट, नाजुक, बहुत ही फ्लिम्जी। इसका एंटोनिम है स्ट्रॉन्ग, समझ गए ना। तो होल्ड जो है बहुत ही कमज़ोर हो गया था, पतला हो गया था, वीक हो गया था, नाजुक हो गया था, डेलिकेट हो गया था, इंट्रिकेट हो गया था। यही आपका आंसर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, सेवनटीन क्वेश्चन है। पिछले में समझ गए ना, टेनुअस आपका आंसर है, है ना। आ जाओ। अ, अपने पास क्वेश्चंस कितने हैं एक बार मैं देख लूँ।
एक काम करते हैं ना, दो क्वेश्चन बचे हैं, सत्रहवां और अठारहवां, सेवनटीन्थ और एटीन्थ, ठीक है। पहले इसको देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, आंसर निकालो और कमेंट्स में डालो। कमेंट्स में मेरा आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट वीक जब शुरू करूंगा वीडियो को, सत्तरवें और अठारहवें क्वेश्चन से शुरू करूंगा। पहले आप अपना आंसर बना लो और मेरे जो है आंसर से मिला लो, ठीक है। कमेंट्स में मिलेगा फर्स्ट कमेंट में। और ये आपका एटीन क्वेश्चन है, रीआइट्रेट का सिनोनिम आपको यहाँ पे बताना है, इन चारों में से नहीं है जो, ठीक है ना, जो नहीं है। डालो कमेंट सेक्शन में, मेरे आंसर से मैच करो, अपना स्कोर ज़रूर बताया करो। आज कितने क्वेश्चन हो गए, आठ क्वेश्चन हुए, दस क्वेश्चन हुए, आउट ऑफ एट आपको कितने मार्क्स मिले। वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना। शाम को वीडियो आ रही है कंजंक्शन पे, ठीक है, किस पे आ रही है भाई, कंजंक्शन पे। आज एक छोटी सी पार्टी है किसी फ्रेंड के यहाँ, शायद उसको रिकॉर्ड करके जाऊँ वीडियो को या फिर आके करूँगा, पर कोशिश करूँगा रात को नौ बजे तक वीडियो को डाल दूँ, है ना, कैसे भी करके। चलिए मुलाकात होगी तभी, अंटिल then signing out.